नमस्कार, हम मौजूद हैं हर हाल में हर वक्त आपकी आवाज़ बनकर बेखौफ आज़ाद आवाज़। दिल्ली में 8 फरवरी को चुनाव है और नतीजे 11 फरवरी को आएंगे। सन 2015 में दिल्ली में विधानसभा चुनाव हुए थे, तब उन चुनावों में aam aadmi party ने 70 में से सत्तासठ सीटों पर जीत हासिल की थी। चुनाव से पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जनता से कहा है आ, कि वो aam aadmi party को पिछले पांच साल के काम पर वोट दें। <clears throat> चुनाव से पहले aam aadmi party अपना रिपोर्ट कार्ड भी जारी कर चुकी है। aam aadmi party ने हर साल शिक्षा का बजट बढ़ाया है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि केंद्र की मोदी सरकार ने हर साल शिक्षा का बजट घटाया है। अरविंद केजरीवाल आईआईटी दिल्ली से है, नरेंद्र मोदी कहां से है, इसको लेकर विवाद जारी है। The print की रिपोर्ट के मुताबिक पार्टी ने 2015 में 500 नए स्कूल बनाने का वादा किया था, लेकिन ज़मीन ना मिलने की वजह से 30 स्कूल ही बन पाए। अब कहाँ, अब 500 नए स्कूल और कहाँ सिर्फ 30 स्कूल। शिक्षा में इन बदलावों के बाद भी पिछले पाँच सालों में दिल्ली के सरकारी स्कूल में जाने वाले बच्चों में आठ फीसद की गिरावट आई है। 2015 में aam aadmi party ने 900 प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स और अस्पतालों में 30,000 बेड्स का वादा किया था, लेकिन फिलहाल 900 के बजाय सिर्फ 200 प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स ही काम कर रहे हैं और 170 और हेल्थ सेंटर्स का उद्घाटन होना बाकी है। हेल्थ बजट में भी aam aadmi party ने बढ़ोतरी की है। 2015 के जिन वादों को aam aadmi party पूरा नहीं कर पाई, उनमें दिल्ली को फुल स्टेटहुड का दर्जा दिलाना था, जन लोकपाल बिल लाना था और दिल्ली के प्रदूषण को कम करना था और 8 लाख नौकरियां देना था। बातचीत के लिए मेरे साथ हैं प्रोफेसर आनंद कुमार, आप स्वराज अभियान के फाउंडर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोफेसर साहब अपना समय हमें देने के लिए। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि अरविंद केजरीवाल के पिछले पाँच साल का रिपोर्ट कार्ड आपकी निगाहों में क्या है?
दिल्ली के लोगों की निगाह से देखिए तो इस समय तीन सरकारों की या तीन स्तर पर उनकी सेवा के लिए व्यवस्था है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और नगर पालिकाएं।
इनकी आवाज़ हम तक नहीं आ रही।
इन तीनों में जब आपस में तुलना करिए तो आम पार्टी की सरकार
फिर ठीक।
माफ़ कीजिए, ऑडियो की थोड़ी सी समस्या आ रही है। मेरे साथ मेरे सहयोगी हैं एग्जीक्यूटिव एडिटर स्वराज एक्सप्रेस के सत्येंद्र रंजन। सत्येंद्र जी, जो बात मैं कर रहा था प्रोफेसर आनंद कुमार से, अगर आपको पाँच साल का रिपोर्ट कार्ड देना हो तो आपकी निगाह में रिपोर्ट कार्ड क्या रहेगा?
देखिए, एक तो बात ये तो अच्छी बात है कि, कि अरविंद केजरीवाल की जो सरकार है इसने अपने कामकाज को शिक्षा और स्वास्थ्य और इस तरह के जो पब्लिक सर्विसेज हैं उसके ऊपर केंद्रित करने की कोशिश की। जिस समय देश में तमाम भावनात्मक मुद्दों पर ही राजनीति हो, होती रही है पिछले पाँच छः साल में हम लोग जानते हैं, तो उस समय शिक्षा का बजट बढ़ाना, स्वास्थ्य का बजट बढ़ाना, बिजली के बिल को कम करना, पानी जो है वो एक जो कि बड़ा मुद्दा है जो गरीब बस्तियों में जो लोग रहते हैं उनको उपलब्ध कराने की बात करना, ये सारी बातें जो की गई वो अच्छी थी। बजट की बढ़ोतरी का भी काफ़ी स्वागत किया जाएगा। लेकिन अब सवाल ये है कि जो पाँच साल में सही में क्या अचीव हुआ ये डिबेटेबल है, क्योंकि हम लोग जो शिक्षा के बारे में बहुत बातें कही गई कि वहाँ पर काफ़ी स्कूल अच्छे हो गए हैं, केजरीवाल जी ये कहते रहे हैं और उनके जो डेप्यूटी हैं मनीष सिसोदिया कि अब लोग प्राइवेट स्कूलों को छोड़कर सरकारी स्कूलों में अपने बच्चे डाल रहे हैं। लेकिन जैसा कि अभी आपने बताया कि सरकारी स्कूलों में गिरावट आई है।
जी, गिरावट आई है।
और जो हेल्थ का भी सवाल है, जो पब्लिक हेल्थ से जो चीज़ समझा जाता है, जो ढांचा खड़ा करने की बात की जाती है, उस दिशा में कोई काम हुआ है ऐसा मानना मुश्किल है। हालांकि कुछ उपलब्धियां हैं, जैसे कि अस्पतालों का जो प्राइवेट सेक्टर के साथ में टाई अप करना और वहाँ जांच होना, लेकिन कुल मिलाकर बात यह है कि जो पब्लिक हेल्थ केयर जो सबके लिए, जो universal health care public sector based हो, उस दिशा में कोई काम हुआ है ऐसा कोई ठोस प्रमाण नहीं।
जी, मोहल्ला क्लिनिक्स की बात ज़रूर हुई है और उन्होंने अपनी पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी एक ऐसी बनाई है जिसमें जिसे पॉश इलाके कहते हैं उनकी कोई जगह नहीं है। मुख्यतः इनका जो फोकस रहा है वो रीसेटलमेंट कॉलोनीज़ पर भी रहा है और सर्विस प्रोवाइडर्स पर भी रहा है जो बाहर से यहाँ पर आए हैं दूसरे प्रदेशों से, उन पर भी रहा है। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने चुनाव से पहले दिल्ली की जनता के लिए गारंटी कार्ड जारी किया है। इस गारंटी कार्ड में आम आदमी ने 10 वादे किए हैं। aam aadmi party ने स्टूडेंट्स के लिए मुफ्त बस पास का वादा किया है। मुझे याद है जब हम स्टूडेंट हुआ करते थे सेवेंटीज़ में, तब भी बस पास मुफ्त हुआ करता था और उसके बाद फिर मेरे ख्याल आठ या दस रुपये किया गया, तब ऐसी बात की गई थी। पार्टी ने यह भी कहा है कि वो महिलाओं की सुरक्षा के लिए मोहल्ला मार्शल तैनात करेगी। मतलब केजरीवाल सोचते हैं कि महिलाएं अपने ही मोहल्ले में सुरक्षित नहीं हैं।
पार्टी 200 यूनिट्स तक बिजली फ्री रखने की अपनी स्कीम जारी रखेगी। हर घर तक अंडरग्राउंड केबल से बिजली पहुंचेगी। लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं दी जाएंगी। अगले पाँच सालों में दिल्ली में दो करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। प्रदूषण को तीन गुना घटाया जाएगा। सभी कच्ची कॉलोनी में सड़क, बिजली, पानी, सीवर, सीसीटीवी कैमरा, मोहल्ला क्लिनिक की सुविधा दी जाएगी। दिल्ली के हर बच्चे को शिक्षा मिलेगी। हर घर में 24 घंटे साफ पानी आएगा और हर परिवार को बीस हज़ार लीटर मुफ्त पानी की योजना जारी रहेगी। दिल्ली को कचरे से मुक्त किया जाएगा। प्रोफेसर आनंद कुमार, आप हमसे जुड़ गए हैं। आपने पूरा सुना जो गारंटी कार्ड का सवाल जो जो मैंने बताया। aam aadmi party का गारंटी कार्ड, BJP का संकल्प पत्र और बाकी पार्टियों के मैनिफेस्टो, इन तीनों का फर्क क्या है?
बुनियादी तौर पर aam aadmi party का जो गारंटी कार्ड है, वो जो उन्होंने एक दस सूत्री घोषणा पत्र जारी किया था, उसके अधूरेपन को दूर करने की कोशिश है, क्योंकि जैसा अभी आपने पहले शुरू में कहा था, aam aadmi party ने 2015 में जो वायदे किए थे, जो संख्याएं बताई थी, उस कसौटी पर बात पूरी उतरी नहीं।
जी।
लेकिन चूंकि केंद्रीय सरकार की तरफ से और नगर पालिका के स्तर पर जहां दोनों पर भारतीय जनता पार्टी का नियंत्रण है, तुलना करने पर ये ज़्यादा गतिशील दिखाई पड़े, इसलिए ये जो गारंटी कार्ड है ये भी इनके अगले पाँच साल में अगर इनको मौका मिलता है तो इनके मौके मौके पर जांच का आधार बनेगा। तो ये निर्गुण से सगुण की तरफ बढ़ने की कोशिश है और ये ठीक कोशिश है, क्योंकि अगर आप कोई लक्ष्य नहीं देंगे, संख्या नहीं देंगे, तो मतदाता आपकी अच्छी बातों को निर्गुण ही मानेगा।
प्रोफेसर साहब, मैं एक बात जानना चाहता हूँ, जब हम गारंटी शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो गारंटी पूरी ना होने पर उसकी सज़ा भी होती है, खामियाजा भी होता है। मैंने इसलिए ये सवाल पूछा था कि BJP तो संकल्प, अब संकल्प मैं अपने आप से करता हूँ, ये मेरी जनता से कमिटमेंट नहीं है।
जी हाँ,
मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं जनता के लिए ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। मैं गारंटी देता हूँ। गारंटी में अगर गारंटी का मतलब पालन ना किया जाए तो कोई प्रोविजन होता है, कोई प्रावधान होता है सज़ा का। इस गारंटी कार्ड का क्या मतलब है?
अब इसका मतलब तो पाँच साल बाद नहीं होना चाहिए। ये गारंटी कार्ड तो मध्यावधि के आधार पर कसौटी पर लिया जाए। बात अगर पक्की करनी है तो श्री केजरीवाल और उनकी पार्टी को ये वादा करना चाहिए कि अगर उन्होंने मध्यावधि यानी अगले दो से ढाई साल में इनमें से आधा काम नहीं किया तो वो जनता से माफ़ी मांगते हुए पद त्याग कर देंगे, तब तो गारंटी है।
जी
जैसे माल बेचते समय गारंटी रहती कि अगर सामान गलत निकला तो हम आपको नया सामान देंगे, तो अगर ये सरकार ठीक न निकले और हम नई सरकार देंगे ऐसा, या नई सरकार चुनने का वोटर को मौका देंगे, तब तो इस गारंटी कार्ड की बात है, वरना पांच साल के बाद तो फिर गारंटी अपने आप खत्म हो जाएगी।
एक बहुत जल्दी से संक्षेप में मैं जी जी, पाँच साल के बाद तो गारंटी खत्म हो जाएगी। संक्षेप में जवाब चाहता हूँ, is this guarantee legally enforceable in a court of law? ये जो मुंह से कह रहे हैं कि हम गारंटी कार्ड दे रहे हैं,
Not so far, not so far.
तो ये भी एक वायदा ही हुआ हवा में। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं।
जी हाँ, एक शब्दों का कमाल।
जामिया मिलिया जी, जामिया मिलिया इस्लामिया और जेएनयू के छात्रों के साथ हिंसा हुई, लेकिन aam aadmi party ने छात्रों के साथ हुई हिंसा के खिलाफ कोई प्रदर्शन नहीं किया। अरविंद केजरीवाल ने जामिया और जेएनयू के छात्रों से मुलाकात भी नहीं की। जेएनयू में हुई हिंसा के मुद्दे पर aam aadmi party ने घटना की निंदा तो की, पर हमेशा की तरह यह तर्क भी दिया कि दिल्ली पुलिस केंद्र सरकार के तहत आती है। पार्टी ने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाए जाने का समर्थन किया। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पर भी aam aadmi party ने खुलकर विरोध नहीं किया। एनआरसी पर भी अरविंद केजरीवाल की तरफ से कोई बड़ा बयान नहीं आया है। द हिंदू की एक रिपोर्ट कहती है कि राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि एनआरसी, सीएए जैसे राष्ट्रीय मुद्दों से हटकर स्थानीय मुद्दों पर चुनाव लड़ना aam aadmi party को फायदा पहुंचाएगा। रिपोर्ट ये भी कहती है कि दिल्ली चुनाव में BJP CAA, एनआरसी जैसे मुद्दों का इस्तेमाल कर रही है और अगर aam aadmi party भी इन मुद्दों के खिलाफ कुछ बोलती है तो उसके कुछ वोटर्स उससे दूर हो सकते हैं। हालांकि पार्टी नेता आतिशी मरलेना कहती है कि उनकी पार्टी इन मुद्दों को नज़रअंदाज नहीं कर रही, वो जानती है कि कब किस मुद्दे पर बोलना है। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है प्रोफेसर आनंद कुमार कि जो सरोकार कंसर्न्स किसी नगर निगम के होते हैं, जैसे बिजली, पानी, कचरा वगैरह, उन सरोकारों पर विधानसभा का चुनाव लड़ना कहाँ तक वाजिब है?
अब ये जो दिल्ली की सरकार है ये अपने आप में एक बहुत ग्लोरीफाइड म्युनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन से ज़्यादा नहीं है। इसको सरकार कहना, सरकार शब्द का दुरुपयोग रहा है। पूर्ण राज्य का दर्जा न होने के कारण बिजली, पानी, सफाई, दवाई यही ये कर सकते हैं। इसलिए अगर aam aadmi party राष्ट्रीय मुद्दों पर, संवैधानिक प्रश्नों पर चुप रहती है तो इसके दो कारण हैं। एक तो वोटर को ज़्यादा सरोकार इनसे है नहीं, ऐसा ये मान करके पिछली बार अच्छी तरह से सफल भी हुए। दूसरा ये है कि इनकी अपनी अंदरूनी दृष्टि की सफाई नहीं है। अगर aam aadmi party में इस पर संवाद होगा तो आ, कई राय दिखाई पड़ेंगी। तो इसे बच के चलने में ही इनके लिए आ, अच्छा है, क्योंकि पिछली बार एक स्थानीयता ने इनको सफलता दी, इसलिए ये उस फार्मूले को फिर से इस्तेमाल कर रहे हैं और शायद ये इनके लिए उपयोगी भी रहेगा।
जी, बहुत धन्यवाद आपका प्रोफेसर आनंद कुमार अपना समय हमें देने के लिए। Thank you very much. आप देख रहे हैं vinod dua live। हम अभी हाजिर होते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।
चलो इतिहास के कुछ पन्ने पलटते हैं। चलो उस दौर में कुछ दूर चलते हैं। हो बात ग्वालियर की या हो कहानी मुमताज की, बेगम नवाब की झलकियां या हो बात काले ताज की, हर तरफ पसरा यहाँ इतिहास है। यूं ही नहीं कहते सभी, मध्य प्रदेश तो कुछ खास है। वक्त के निशान।
आप देख रहे हैं vinod dua live. तवलीन सिंह, चेतन भगत, मोहनदास पई, चंद्र कुमार बोस, ये कुछ ऐसे नाम हैं जो मोदी सरकार के समर्थक रहे हैं। हालांकि इनके समर्थन से मोदी को कोई बहुत बड़ा फ़ायदा हो गया हो, ऐसी कोई सूचना हमारे पास नहीं है। हमारे पास ये सूचना भी नहीं है कि क्या मोदी को खबर भी है कि ये उनके समर्थक थे। लेकिन सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, एनआरसी, एनपीआर के मुद्दे के बाद मोदी समर्थक रहे इन लोगों के सुर बदल चुके हैं। मोहनदास पई ने एनआरसी का विरोध करते हुए लिखा है कि अगर एनआरसी लागू होती है तो भ्रष्ट अफसरों की वजह से सबका नुकसान होगा। ऐसे अफसर रिश्वत मांगेंगे और हो सकता है वो लोगों को एनआरसी से बाहर रखने की धमकी भी दें। चेतन भगत एक तरह से लेखक हैं, पल्प फिक्शन लिखते हैं, आईआईटी और आईआईएम से पढ़े हुए हैं, नच बलिए नाम के डांस शो के जज भी रहे हैं। उन्होंने एक अखबार में लिखा है कि एनआरसी को इसलिए हटा देना चाहिए क्योंकि ये महंगी और बेवजह की प्रक्रिया है। चेतन भगत ने यह भी कहा कि एनआरसी से देश में सिविल वॉर के हालात पैदा हो सकते हैं। तवलीन सिंह पत्रकार है और मोदी सरकार की समर्थक मानी जाती हैं। अब वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, एनआरसी, बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर सरकार के खिलाफ लिख रही हैं। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ बंगाल में BJP के वाइस प्रेसिडेंट चंद्र कुमार बोस ने कहा है कि सिर्फ इसलिए कि हमारे पास नंबर्स हैं, संख्या है, हम टेरर पॉलिटिक्स नहीं कर सकते, आतंकवादी राजनीति नहीं कर सकते। हमें लोगों को सीएए के फ़ायदों के बारे में बताना चाहिए। बातचीत के लिए मेरे साथ हैं स्वराज एक्सप्रेस के editor in chief gurdeep singh sappal. Gurdeep, बहुत शुक्रिया हमेशा की तरह समय देने के लिए। मेरा पहला सवाल है कि मैंने जितने भी नाम लिए हैं, चेतन भगत हो, तवलीन सिंह हो, चंद्र कुमार बोस हो, हाँ, जितने भी लोग हैं जिनके मैंने नाम लिए हैं, मोहनदास पई, इनके हृदय परिवर्तन की वजह क्या है?
अब चेतन भगत हो या मोहनदास पाई हो, ये सब वो लोग हैं जिन्होंने मोदी जी के हर कदम की हमेशा तारीफ़ की, चाहे नोटबंदी हो, चाहे जीएसटी हो, चाहे कश्मीर का मामला हो। अब इनका हृदय परिवर्तन नहीं हुआ है। दरअसल लोगों को धीरे धीरे समझ में आने लगा कि भाई ये हिंदू मुसलमान का मामला नहीं है।
अच्छा।
उनको ये समझ में आने लग गया है कि भाई ये एक ऐसा सिस्टम आप क्रिएट कर रहे हैं जहाँ पे कोई भी दूसरा व्यक्ति किसी भी व्यक्ति की शिकायत करके उसकी नागरिकता पे क्वेश्चन मार्क लगा सकता है। तो वो तो हिंदू या मुसलमान का मामला नहीं है ना, दुश्मन तो हर व्यक्ति के हैं, विरोधी हर व्यक्ति के हैं। उनको ये भी समझ में आ रहा है कि अगर सरकार के पास, सरकार के सब रजिस्ट्रार के पास आपका पैन नंबर, आपका आधार नंबर, आपके माता पिता का नाम, उनकी जन्मतिथि, आपका मोबाइल नंबर, आपका वोटर कार्ड है, तो आपको तो बैंक सुरक्षित नहीं है, आपके तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन सुरक्षित नहीं है।
जी।
फिशिंग की समस्या देश में कितनी बड़ी है, अब तो फिल्म भी बनने लग गई, उस पर सीरियल भी बनने लग गए कि फिशिंग पे के, के मार्फत जो डाटा चुराया जाता है, बैंक से पैसे चुराए जाते हैं।
फिशिंग माने हैकिंग।
फिशिंग मतलब कि झूठा नाम से आपसे जानकारी लेके आपके बैंक से पैसे उड़ा उड़ा लेना।
तो क्या इनकी समझ में कमी रही थी पहले इन तमाम लोगों की?
नहीं, तो ये लोगों को पहले समझ में नहीं आया था।
अगर अगर हृदय परिवर्तन नहीं हुआ तो समझ में कमी थी क्या?
नहीं, अब नहीं नहीं, लोगों को पहले समझ में नहीं आया क्योंकि सरकार ने बताया नहीं। वो तो गैर सरकारी लोगों ने जब जानकारी इकट्ठी की कि इसका मतलब क्या है, तो अब लोगों को समझ में आने लगा।
हम्म।
और यही वो लोग हैं जिन्होंने पैन नंबर एनपीआर से हटवा दिया। लेकिन पैन नंबर हटने से काफ़ी नहीं है। पर मूल सवाल ये नहीं है कि इम्प्लीमेंटेशन में क्या दिक्कत आएगी, मूल सवाल ये भी नहीं है कि प्राइवेसी का क्या होगा।
जी।
मूल सवाल ये है कि ये संविधान जो हमारा है, जो 1950 में लागू हुआ, उसमें हर व्यक्ति को बराबर माना गया, हर व्यक्ति के बराबर अधिकार है। क्या वो संविधान इससे बदलेगा कि नहीं बदलेगा? जो हर व्यक्ति इस देश का जो बराबर है उसकी स्थिति में कोई फर्क आएगा कि नहीं आएगा? क्योंकि इस एक अधिकार के कारण आप ये समझिए कि भारत जो है सैंतालीस में आज़ाद हुआ, हमारे बाद 125 मुल्क उपनिवेशवाद से आज़ाद हुए। हम सबसे गरीब में से थे। हमारे यहाँ इतनी सारी भाषाएं, इतनी सारी संस्कृतियाँ, इतने सारे धर्म, इतनी सारी जात सब हैं। इसके बावजूद हम क्यों टॉप पे पहुंच गए दुनिया में? आज हम पाँचवें छठे नंबर पे हैं। तो जिस संविधान ने ये सब दिया, जिस संविधान ने बराबर का अधिकार दिया, उसको बदलने की ज़रूरत क्या है?
जी। मैं संविधान पर आऊँगा, मुझे एक दो सवाल और भी पूछने हैं, फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं। पिछले साल 19 दिसंबर को सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ हुए प्रदर्शनों में बेंगलुरु में हिंसा हुई थी। इन प्रदर्शनों में शामिल लोगों को अब बेंगलुरु पुलिस नोटिस भेज रही है। पुलिस की तरफ से ये नोटिस लोगों की मोबाइल लोकेशन के आधार पर भेजे जा रहे हैं, यानी अगर मोबाइल नंबर उनके पास है तो वो आपको लोकेट भी कर सकते हैं, जैसा गुरदीप अभी बता रहे हैं। पुलिस ने ये डेटा मोबाइल टावर से लिया है। मोबाइल लोकेशन के आधार पर केरल के 2600 से ज़्यादा लोगों को नोटिस भेजा जा रहा है। जिन लोगों को नोटिस भेजा गया है उनमें से ज़्यादातर लोग स्टूडेंट्स हैं, आम इंसान हैं, सरकारी कर्मचारी, बिजनेसमैन शामिल हैं। जिन लोगों को नोटिस भेजा गया उसमें लिखा गया है कि पुलिस के पास पर्याप्त सबूत मौजूद हैं कि वो प्रदर्शन में शामिल थे जिसमें हिंसा हुई।
नोटिस में लोगों को जांच कर रहे अफसर के सामने पेश होने को कहा गया है। अगर वो ऐसा नहीं करते तो उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा। गुरदीप, मेरा दूसरा सवाल ये है, हमने यूं तो सुन रखा है उत्तर भारत में, फर्रुखाबाद एक जगह है उत्तर प्रदेश में, खुला खेल फर्रुखाबादी, यानी जो मन में आए करो, मन मर्जी, सरेआम करो। लेकिन केरल और बेंगलुरु के नागरिकों पर एक ख़ास मेहरबानी सरकार की क्यों हो रही है और इस वक्त इन नागरिकों के हक क्या हैं जब ऐसे नोटिस उनके पास आए हैं तो?
एनआरसी का मुद्दा दबा नहीं है। सरकार के बोलने के बावजूद, सोशल मीडिया पे जितने भी प्रोपेगेंडा करना था उसके बावजूद आंदोलन चल रहे हैं और जहाँ जहाँ BJP की सरकार है वहाँ वहाँ ये कोशिश हो रही है कि किसी तरह से इसको दबाया जाए।
जी।
तो मैंगलोर में जो लोग केरल से प्रोटेस्ट में आए थे उनको आपने नोटिस दे दिए। हालांकि पुलिस ने बोला है कि मोबाइल टावर लोकेशन के आधार पर हमने नहीं दिए, लेकिन सच ये है कि और कोई टेक्नोलॉजी नहीं है कि पुलिस इतनी जल्दी ढाई हज़ार लोगों को आइडेंटिफाई कर ले और उनको नोटिस भेज दे। और यही नहीं, ऐसे ऐसे लोगों को नोटिस पहुंचा, जैसे एक महिला है उसको नोटिस पहुंच गया कि आप उस दिन वहाँ बेंगलोर में थी। वो कहती है मैं नहीं थी, मेरे पति के पास जो सिम कार्ड है वो मेरे नाम है, इसलिए मुझे नोटिस आ गया। तो ये तो तय है कि सिम कार्ड की लोकेशन के आधार पर नोटिस दिए। सवाल यह है कि आप पुलिस को ये अधिकार है? 2017 में सुप्रीम कोर्ट के नौ जज की बेंच ने यह फैसला दिया कि प्राइवेसी मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। उसने कहा कि हमारे प्रियम्बल में, आजकल प्रियम्बल रोज पढ़ा जा रहा है सड़कों पे, प्रियम्बल में स्पष्ट लिखा है फ्रेटर्निटी that ensures dignity, गरिमा सुनिश्चित करना भी संविधान का अधिकार है।
हम्म।
और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि गरिमा तभी सुनिश्चित होती है जब प्राइवेसी होती है। उसमें एक मज़ेदार चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो सुप्रीम कोर्ट का तब ये कहना था, और ये काफ़ी पुरानी डेफिनेशन है कि एक व्यक्ति की संपत्ति सिर्फ रोटी कपड़ा मकान नहीं है।
हम्म।
एक व्यक्ति को खुशी सिर्फ रोटी कपड़ा मकान से नहीं मिलती है।
जी।
एक व्यक्ति की संपत्ति उसके विचार भी हैं, उसके अपने थॉट भी हैं, और उसको इस बात से भी खुशी मिलती है, उसको इस बात से भी गरिमा मिलती है कि मैं अपने तरीके से सोच पा रहा हूँ, उस पर एक्ट कर पा रहा हूँ। और इसी को सुरक्षित करने के लिए प्राइवेसी को मूल अधिकार बनाया गया।
Very well said. हम्म।
और अगर ये मूल अधिकार छीना जा रहा है पुलिस के द्वारा, तो इसके लिए तो सुप्रीम कोर्ट को भी एक्ट करना पड़ेगा।
मुझे एक बात पूछनी है, संक्षेप में जवाब।
जी।
हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है निजता का अधिकार है, और जैसा आपने बताया, बावजूद इसके चाहे वो बैंक हो चाहे वो दूसरे सर, सरकारी इदारे हों, वो मान नहीं रहे हैं। बैंक में अकाउंट खुलवाने जाइए, आज भी आधार मांगते हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि आधार ज़रूरी नहीं है।
दो चीज़ें हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने आधार ज़रूरी नहीं है उसको प्राइवेसी के अंदर क्यों बोला, उसने यहाँ तक बोला है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों में भी सरकार आधार की जानकारी शेयर नहीं कर सकती है, यानी प्राइवेसी को राष्ट्रीय सुरक्षा से भी ऊपर माना।
हम्म।
लेकिन दो साल हो गए, उसके तमाम नियम कानून जो बनने चाहिए थे वो पूरे बने नहीं हैं। और जब कानून लिखित में नहीं आता है तो वो बैंक का कर्मचारी हो, वो कहता है जी हमको तो जो लिखित में है वो बताया गया, हम उस पर चल रहे हैं, हम अपनी ओर से कैसे फैसला करें। तो कोर्ट के फैसले के बाद हर लेवल पे जो कानून बनने थे उस काम में देरी हुई है, लेकिन उस देरी के बावजूद ये तो तय है कि पुलिस जनता के, तमाम जनता के मोबाइल लोकेशन नहीं देख सकती है और उसके आधार पे केस नहीं कर सकती है।
जी।
ये तो खुला उल्लंघन है।
जी। जी। केरल के बाद पंजाब ने भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ विधानसभा में प्रस्ताव पास किया है। प्रस्ताव को पास करते हुए पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने यह भी कहा कि ये कानून पूरी तरह कॉन्स्टिट्यूशन के, संविधान के खिलाफ है। उन्होंने ये भी कहा कि बतौर सीएम उन्होंने संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की शपथ ली है और वो अपनी ड्यूटी पूरी निभाएंगे, अपना फ़र्ज़ पूरा करेंगे। इसके साथ ही अब पंजाब भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 22 जनवरी को अर्जी दाखिल करने जा रहा है। कांग्रेस ने कहा है कि वो मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ प्रस्ताव पास करेगी। महाराष्ट्र में कांग्रेस के प्रवक्ता ने कहा है कि महाराष्ट्र भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ प्रस्ताव लाने के बारे में सोच रहा है। राज्यों के इस विरोध के बाद एक सवाल जो उठने लगा है कि क्या प्रस्ताव पास करने सिटीजनशिप अमेंडमेंट कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने से क्या ये कानून रुक जाएगा? ममता बनर्जी ने भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ प्रस्ताव पास करने की बात कही है। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है गुरदीप कि कपिल सिब्बल इस विषय पर काफ़ी बोलते रहे हैं, पर समझ में नहीं आता कि उनकी समझ में क्या आया है। कभी वो इसे कॉन्स्टिट्यूशनल बताते हैं, कभी वो इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये राज्य जिन्होंने फैसला किया है कि प्रस्ताव भी पारित कर दिए हैं और जो प्रस्ताव पारित करने जा रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को देखते हुए, संवैधानिक पोजीशन, क्या ये राज्य ठीक रास्ते पर जा रहे हैं?
दो अलग अलग मुद्दे हैं, एक CAA है, एक NPR है।
हम्म।
CAA का सवाल सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है कि वो संवैधानिक है या नहीं है, अल्ट्रा वायर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है कि नहीं है। इस पे सुप्रीम कोर्ट ने फाइनल जजमेंट देना है। राज्य अपनी अपनी राय कि वो क्या सोचते हैं इस बारे में, उसका प्रस्ताव पारित कर रहे हैं, ये अधिकार उनको है। दूसरी बात NPR की है कि NPR कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं है। NPR कॉन्स्टिट्यूशनल है, ये तो 2011 में उसकी जनगणना में हो भी चुका है।
जी।
सवाल ये है कि NPR में जो नई जानकारी ली गई है उसके राज्य खिलाफ हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम जनगणना के लिए अपनी मशीनरी, अपनी ब्यूरोक्रेसी उपलब्ध नहीं कराएंगे। तो ये टकराव की स्थिति है। इस टकराव की स्थिति को राज्यों, जो केंद्र और राज्यों के बीच में बन रही है, उसको बहुत सीरियसली लेना पड़ेगा।
जी।
संविधान क्या है? संविधान सिर्फ लॉ नहीं है, संविधान एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी है।
जी।
वो जनता और सरकार के बीच में भी है, वो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में भी है, और इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को बनाए रखना सबकी जिम्मेदारी है। अगर राज्य ये कह रहे हैं कि हम ये उपलब्ध नहीं कराएंगे तो केंद्र सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि वो राज्यों से बातचीत करके रास्ता सुलझाए।
जी।
जीएसटी के मामला में फिर से याद दिलाऊंगा, जब हुआ था तो खुद मोदी जी कहते थे मैं लागू नहीं करूंगा, मोटर व्हीकल एक्ट जब हुआ था तो राज्यों ने कहा हम लागू नहीं करेंगे, चार महीने पुरानी बात है।
जी।
वो कौन सी लिस्ट में है, किस लिस्ट में है, वो बात दीगर है।
जी।
सवाल ये है क्या राज्यों की जो सरकारें उन्हीं वोटरों द्वारा चुनी हुई हैं, उसी संविधान के अंदर चुनी गई हैं, जिन वोटर और संविधान ने मोदी जी को चुना है, तो ये मैं कम और तू ज़्यादा वाला स्थिति नहीं है, ये मिल बैठ के सॉल्व करना पड़ेगा। राज्य जो कर रहे हैं वो विधानसभा में प्रस्ताव पारित करके अपनी नीयत तय कर रहे हैं।
जी, बहुत शुक्रिया आपका gurdeep sappal अपना समय देने के लिए। वैसे भी खासकर जब देश के गृह मंत्री खुद कह चुके हों कि जो एनपीआर है वो एनआरसी तक पहुंचने का रास्ता है, इसलिए जो एडिशनल क्लॉजेज लगाई गई हैं छः, उनकी जानकारी मांगी गई है, ठीक है। और बाकी रही बात गृह मंत्री की, तो वो तो काफ़ी कुछ बोल देते हैं। टुकड़े टुकड़े गैंग उन्होंने बोला था, एक आरटीआई लगाई गई थी। आज अभी खबर आई है कि गृह मंत्रालय ने खुद ही कह दिया है कि टुकड़े टुकड़े गैंग नाम की कोई चीज़ नहीं है। क्या इसका मतलब ये है कि गृह मंत्री प्रधानमंत्री दोनों आगे से इस शब्द का इस्तेमाल नहीं करेंगे? ये देखा जाएगा। हम आगे बढ़ते हैं। JP Nadda को BJP का नया अध्यक्ष चुना गया है। वैसे BJP के बनने के बाद से ही शुरुआती सालों में BJP अध्यक्ष का उतना ही महत्व था जितना BJP का था, यानी ना के बराबर। लेकिन बहुत साल लगातार BJP के अध्यक्ष पद का मतलब आडवाणी से वाजपेयी तक और वाजपेयी से आडवाणी तक रहा है। आज की BJP अलग है। एडीआर के मुताबिक आज BJP के खजाने में दो हज़ार चार सौ दस, दो हज़ार चार सौ दस करोड़ रुपए हैं और BJP के 18 करोड़ सदस्य हैं। हालांकि ये दावा है जो अभी सीएए के समर्थन में मिस्ड कॉल कैंपेन में गलत साबित हुआ, सिर्फ 22 लाख लोगों ने मिस्ड कॉल किए, तो उससे ये दावा गलत साबित होता है। बहरहाल इस वक्त BJP की पूरी मशीन बहुत मजबूत है। ऐसे में कुछ सवाल उठते हैं कि क्या अमित शाह इतनी बड़ी ताकत छोड़ देंगे, इतनी बड़ी मशीनरी, भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष पद छोड़ देंगे? छोड़ तो दिया है उन्होंने, क्योंकि नियम कानून ऐसे कहते हैं, लेकिन क्या वाकई छोड़ देंगे? BJP के हाथ से एक के बाद एक राज्य निकल रहे हैं। ऐसे में दिल्ली, बिहार, पश्चिम बंगाल के चुनाव होने हैं। ऐसे में अगर BJP की हार होती है तो क्या इसका जिम्मा JP Nadda पर डालने के लिए उन्हें लाया गया है? ये देखना भी दिलचस्प होगा कि क्या JP Nadda खुद को असर्ट करते हैं, अपने फैसले खुद लेते हैं, एक मजबूत अध्यक्ष बनते हैं, या अमित शाह की कुर्सी पर रखे हुए रुमाल साबित होते हैं। हमारे यहाँ परंपरा की कुर्सी पर रुमाल रख दो तो कुर्सी आपकी हो जाती है। ऐसे में देखना बाकी है कि JP Nadda BJP की कमान वाकई में संभालेंगे या अमित शाह की कुर्सी के रुमाल साबित होंगे। कल रात आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।